हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है उन्नति सिंह और आप सभी लोगों का स्वागत है Pathshala Railway Exams में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे RRB JE के exam pattern की और उसमें जो हमारा मैथ का सिलेबस है उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। RRB JE का जो एग्ज़ाम है वो मेनली दो फेज़ में होता है। दो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होते हैं, एक होता है CBT-1 और एक होता है CBT-2। CBT-2 के बाद में जो भी बच्चे सेलेक्ट होते हैं उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और उसके बाद में आपकी क्या है, फाइनल ज्वाइनिंग आ जाती है। और जो भी आपके एग्जाम की तैयारी है ये आपको बहुत पहले से प्लान करना होता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब भी आपका फॉर्म आता है तो आपके पास में इतना समय नहीं मिल पाता है कि आप अच्छे से अपनी को तैयारी को कर सकें। तो हमें जो अपनी तैयारी है वो बहुत पहले से प्लान करनी होती है और जब हम अच्छे से प्लान करते हैं तभी हम उसको अच्छे से एग्जीक्यूट कर सकते हैं और फिर आसानी से एग्जाम में सिलेक्शन ले सकते हैं, ज़्यादा प्रॉब्लम हमको होगी नहीं। तो चलिए हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि जो हमारा एग्जाम है, जैसे मैंने बताया कि दो फेज में मेनली एग्जाम होता है, एक होता है computer based test one CBT one और एक होता है computer based test two CBT two. तो हमारा CBT-1 किस तरीके से होता है, तो CBT-1 के एग्जाम में आपके पास में ये सब्जेक्ट आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, मेनली चार सब्जेक्ट आपसे पूछे जाते हैं। एक आपका रहता है मैथमेटिक्स, एक आपका रहता है जनरल इंटेलिजेंस या इसको हम लोग रीजनिंग भी बोलते हैं, एक रहता है आपका जनरल अवेयरनेस जिसमें आपका करंट अफेयर वगैरह भी आता है, बाकी जनरल नॉलेज की चीज़ें आती हैं जिसको जीके भी हम लोग बोलते हैं, और एक आपका रहता है जनरल साइंस। साइंस में जैसे आपका फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गया। इसमें जो स्कोरिंग सब्जेक्ट्स हैं वो आपका मैथ है। आप मैथ में अगर अच्छे से पढ़ाई करते हो तो 30 में 30 स्कोर कर सकते हो आसानी से। 30 क्वेश्चन होते हैं और एक क्वेश्चन का एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है तो 30 नंबर के होते हैं, आसानी से आप 30 में 30 स्कोर कर सकते हो। इसी तरीके से रीजनिंग भी इसी तरीके का स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, 25 क्वेश्चन होते हैं। अगर आप बहुत अच्छे से कमांड रखते हो रीजनिंग में तो रीजनिंग में भी एक दो सवाल कभी गलत हुए तो गलत हुए, नहीं तो आप सारे स्कोर कर सकते हो। मैथ में भी एक दो गलत हुआ तो हुआ, नहीं तो आप सारे स्कोर कर सकते हो। इसी तरीके से साइंस भी आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है। अगर आपको अच्छे से कमांड है साइंस पे, फिजिक्स पे, केमिस्ट्री पे, बायोलॉजी में, तो इसमें भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। कहने का मतलब आप इन तीन सब्जेक्ट के दम पे ही आप अपना टीयर वन का एग्जाम क्लियर कर सकते हो। इसके बाद जीके जीएस के भी जो क्वेश्चन आते हैं वो 15 क्वेश्चन आते हैं। टोटल हमारे पास में ये 100 क्वेश्चन आते हैं, 100 क्वेश्चन, और इनको सॉल्व करने के लिए 90 मिनट का समय आपको दिया जाता है और ये सफिशिएंट टाइम रहता है जिसमें आप आसानी से इन नब्बे सवाल, नब्बे मिनट में आप सारे 100 सवालों को सॉल्व कर सकते हो। लेकिन इनको आपको अच्छे से पहले पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। जो भी बच्चे CBT-1 का एग्जाम देते हैं, जितने भी बच्चे फॉर्म भरते हैं, सभी लोग CBT-1 का एग्जाम देते हैं और इस एग्जाम को देने के बाद में बहुत सारे बच्चे छट जाते हैं। कुछ बच्चे सेलेक्ट किए जाते हैं और कुछ बच्चे बाहर जाते हैं। जो बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं वो CBT-2 phase 2 जिसको बोल सकते हैं वो एग्जाम देते हैं। इनमें जो सब्जेक्ट होते हैं इसमें आपका मेन दो सब्जेक्ट जो था मैथ और रीजनिंग वो हट जाता है।
दो नए सब्जेक्ट ऐड हो जाते हैं, एक आपका कंप्यूटर और एक आपका एनवायरनमेंट। और साइंस में भी जो बायोलॉजी का टॉपिक है वो हट जाता है, फिजिक्स और केमिस्ट्री बचता है। तो अगर हम लोग सीबीटी टू के सब्जेक्ट की बात करें तो इसमें एक जनरल अवेयरनेस जो पीछे भी था वो यहाँ पे भी रहेगा, पंद्रह क्वेश्चन आएंगे। फिर फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, कंप्यूटर का दस क्वेश्चन और एनवायरनमेंट के दस क्वेश्चन आएंगे। ये टोटल हो गए आपके पचास क्वेश्चन। और बाकी जो सौ क्वेश्चन आएगा वो आपका टेक्निकल, जिस भी ट्रेड से आपने इंजीनियरिंग कर रखी है या डिप्लोमा कर रखा है उस सेगमेंट के सवाल आएंगे और ये हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। टोटल हमारे सीबीटी टू में डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं और इसको सॉल्व करने के लिए एक सौ बीस मिनट का समय मिलता है। फिर सीबीटी टू के बाद में फाइनल रिजल्ट आता है, मेरिट आती है कि भाई इतने सारे बच्चे हमारे सेलेक्ट हो गए हैं, उन सभी बच्चों का फिर डीवी होता है और डीवी के बाद में आपका मेडिकल होता है और फाइनल क्या आ जाती है, ज्वाइनिंग आ जाती है। तो जैसे मैंने देखा कि ये सीबीटी टू और सीबीटी वन है, लेकिन सीबीटी टू में पहुंचने के लिए आपको सीबीटी वन से गुजरना पड़ता है। पहले तो आपको सीबीटी वन क्लियर करना होगा तभी आप सीबीटी टू में पहुंचोगे। तो सीबीटी टू में पहुंचने के लिए सीबीटी वन के ये जो सब्जेक्ट है ये आपको पढ़ने ही पड़ेंगे। अगर ये पढ़ना है तो इसमें स्कोरिंग सब्जेक्ट आपका मैथ है, रीजनिंग है और साइंस है, इस पे आपको बहुत अच्छी कमांड बनानी पड़ेगी। जीके जीएस अब दुनिया भर है, पढ़ चाहे कितना भी लो लेकिन स्कोर आप नहीं कर सकते हो। सभी के साथ वही है, आपके साथ भी वही। कुछ बच्चे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं जिनको जनरल नॉलेज के बारे में बहुत सारा ज्ञान होता है, वो आसानी से कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए उनका पीछे का बैकग्राउंड बहुत अच्छा होता है। अगर जो मैथ स्ट्रीम से है उनको मैथ और रीजनिंग को करने में कोई बहुत खास प्रॉब्लम नहीं होती, आसानी से कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मैथ स्ट्रीम के नहीं हो तो आपको बहुत अच्छे से मेहनत करना पड़ेगा, तभी जाके आप मैथ और रीजनिंग को आसानी से सॉल्व कर पाओगे। अगर इन्हीं सब्जेक्ट पे आपका कमांड नहीं है तो सीबीटी वन आपके लिए और डिफिकल्ट हो जाएगा। तो इन सब्जेक्ट पे आपकी अच्छी कमांड होनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक और चीज डिस्कस करेंगे कि जो मैथ है उसका सिलेबस क्या है। भाई तीस क्वेश्चन आते हैं, तीस क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस बहुत है, लेकिन उसका सिलेबस क्या है, क्या क्या पूछा जाता है। अच्छा, इसको भी बात करने से पहले एक आ, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि अगर हम लोग 2018 के एग्जाम से एनालाइज करें, जो हमारा पीछे का एग्जाम हुआ है उसमें अगर हम लोग बात करें जो हमारा एग्जाम था, कितने फॉर्म भरे गए थे, कितनी पोस्ट थी, तो लगभग लगभग इतनी पोस्टें थी, इतनी वैकेंसी थी और इतनी वैकेंसी के लिए लगभग इतने फॉर्म भरे गए थे। तेरह हजार चार सौ सत्तासी के पास में वैकेंसी थी और लगभग सत्ताईस लाख सत्ताईस हजार के आसपास फॉर्म भरे गए थे। अगर आप ये निकालोगे कि पर पर्सन, अगर इनसे इनका अनुपात निकालोगे तो ये आएगा एक अनुपात दो सौ, मतलब एक सीट के लिए दो सौ लड़कों ने फॉर्म भर रखा है। तो इससे आपको ये आइडिया लगेगा कि कंपटीशन कितना ज्यादा है, उसी हिसाब से आपको अपनी प्रिपरेशन रखनी पड़ेगी, पहले से आपको अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। अगर आप पहले से रेडी रहेंगे तभी आप आसानी से एग्जाम में सेलेक्ट हो पाएंगे, वरना भाई देख रहे हो ना, एक सीट के लिए दो सौ लोग हैं, कब आदमी आपको धक्का देके आगे निकल जाएगा आपको मालूम ही नहीं चलेगा। ठीक है, तो कंपटीशन बहुत तगड़ा है।
और सैलरी भी ठीक ठाक है। सैलरी ये है कि अगर आप ट्रेनिंग पीरियड पे रहते हो तो लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड है और फिर जब परमानेंट हो जाते हो तो बयालीस हज़ार है। जैसे जैसे आपका प्रमोशन होता जाता है वैसे वैसे सैलरी बढ़ती जाती है और हमारे ख्याल से लगभग लगभग एक लाख बीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी जाती है प्रमोशन के बाद। ठीक है, जो बात का पार्ट है, बात का मुद्दा है, वहां पर हम लोग बाद में जाएंगे, यहाँ पे नहीं जाते, पहले यहाँ पे समझते हैं, ये आपका इमीडिएटली तुरंत का पार्ट है। ठीक है, अच्छा हम लोग अभी बात कर रहे थे मैथ के सिलेबस की, तो मैथ में हमारे कौन-कौन से चैप्टर आते हैं, उनका क्या इंपॉर्टेंस है, इसको भी समझ लेते हैं, तभी हम अपनी तैयारी को अच्छे से कर पाएंगे। तो ये देखो मैथ का सिलेबस है, सिर्फ मैंने यहाँ पे मैथ का सिलेबस लिख रखा है, क्यों? क्योंकि मैं मैथ का टीचर हूँ और मैथ पढ़ाता हूँ, तो मैं मैथ को बहुत अच्छे से आपको समझा सकता हूँ। ये हमारे कुछ चैप्टर हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे CBT-1 में। चैप्टर्स के नाम अगर पहले से सुन रखे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं सुन रखे हैं तो सुन लो। नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम में हम लोग नंबर्स के बारे में समझते हैं, जो भी हमारे नंबर्स हैं उनका बिहेवियर क्या होता है, किस कितने तरीके के नंबर्स होते हैं, क्या-क्या उनकी प्रॉपर्टी होती है, ये सारा हम लोग सीखते हैं नंबर सिस्टम में। बोर्ड मास आपने बचपन में भी सीख रखा है, गुणा भाग जोड़ घटाना, यहाँ पे भी वही है कि गुणा भाग जोड़ घटाना, ये सारी चीजें हम लोग सीखते हैं बोर्ड मास में। डेसिमल का मतलब होता है दशमलव, जो हमारे नंबर्स होते हैं उसमें डेसिमल भी आता है, फ्रैक्शन भी आता है, ये भी हम लोगों ने पढ़ रखा है, बस आपको एक बार गुजरना पड़ेगा, एक बार अगर देख लोगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। एलसीएम एचसीएफ भी हम लोगों ने बचपन में पढ़ रखा है, इसको भी बस एक बार देखना है और समझ में आसानी से आ जाएगा। इसके बाद में आपके दो चैप्टर और हैं, रेशियो एंड प्रोपोर्शन और परसेंटेज। ये आप समझो कि आपके पूरे मैथमेटिक्स चैप्टर, जो भी आगे के मैथमेटिक्स के चैप्टर हैं, इन सब का बेस है ये। अगर मैं बात करूं तो ये सारे के सारे चैप्टर जितने अभी मैंने गोले किए, यहां से लेके यहां तक, ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इनसे जितने सवाल आते हैं वो तो आपके काम के हैं ही, उनके लिए तो आपको, उनके लिए आपको इनको पढ़ना ही पढ़ना है, लेकिन इन सभी चैप्टर्स का यूज आगे के चैप्टर्स में बहुत ज्यादा होता है, इसलिए भी इनको पढ़ना बहुत जरूरी है। <coughs> ठीक है, अगर आगे हम लोग बात करें तो मेंसुरेशन, जिसमें हम लोग सिलेंडर हो गया, कोन हो गया, स्फेयर हो गया, हेमिस्फेयर हो गया, क्यूब हो गया, क्यूबाइड हो गया, इसके बारे में पढ़ते हैं। टाइम एंड वर्क एक चैप्टर है जिसमें कौन आदमी कितनी देर में कितना काम कर सकता है, इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। पाइप सिस्टम इसी तरीके से रिलेटेड है आपका टाइम एंड वर्क से, कि एक पाइप को पूरी टंकी को भरने में कितना समय लगता है, उसी तरीके का है। सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, यहाँ पे हम लोग इंटरेस्ट की बात करेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस, कोई सामान खरीदा और बेचा, उसकी बात करेंगे। अलजेब्रा, जहां पे आपका एक्स और वाई लगा होता है, सभी को मालूम है।
ज्योमेट्री, जहां पे हम लोग ज्योमेट्रिकल आकृति लाइक त्रिभुज, चतुर्भुज, सर्कल, इनके बारे में सीखेंगे, इनके बारे में बात करेंगे, जिसमें आप लोगों ने पढ़ रखा होगा similarity, congruency, right angle triangle, Pythagoras theorem, इन सब चीज़ों की बात करेंगे हम लोग। ट्रिग्नोमेट्री में आपने पहले से सीख रखा होगा sine theta, cos theta, tan theta, उसकी बात करेंगे। एलिमेंट्री स्टैटिक्स, RRB JE के एग्जाम में एलिमेंट्री स्टैटिक्स आता है, बहुत एडवांस लेवल का स्टैटिक्स नहीं आता, ठीक है। तो एलिमेंट्री स्टैटिक्स के बारे में सीखेंगे, जहां पे आपका mean, median, mode, variance, coefficient of variance, standard deviation, इनके बारे में हम लोग बात करेंगे कहां पे, स्टैटिक्स में, ठीक है। स्क्वायर रूट, ये भी आपका ऊपर का ही पार्ट है, जो यहाँ पे अभी हम लोग बेसिक बात कर रहे थे, ये यहीं पे यूज होगा, और ये भी एक बेसिक है जिसका हम लोग बाकी के चैप्टर्स में यूज करेंगे। एज कैलकुलेशन, ये आपका रेशियो चैप्टर से रिलेटेड रहता है, हालांकि आपके एग्जाम में एज से सवाल ठीक ठीक आते हैं, एक दो सवाल इससे आते हैं, तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है। टाइम डिस्टेंस, यहाँ पे हम लोग दूरी और समय की बात करते हैं और गति की बात करते हैं, टाइम स्पीड डिस्टेंस। कैलेंडर और क्लॉक वैसे तो रीजनिंग के चैप्टर में रहता है, लेकिन यहाँ पे RRB JE के एग्जाम जो नोटिफिकेशन था उसके सिलेबस में ये मैथ में पढ़ा हुआ था, बट इसको रीजनिंग के टीचर पढ़ाते हैं। अगर जैसे रीजनिंग के टीचर नहीं पढ़ाएंगे तो हम भी पढ़ा सकते हैं, लेकिन ये जनरली आपको रीजनिंग के टीचर पढ़ाते ही पढ़ाते हैं, तो ये आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। जो भी हमारा पूरा ये चैप्टर्स थे इनको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक पार्ट होता है आपका अरिथमेटिक और एक पार्ट को हम लोग बोलते हैं एडवांस। अरिथमेटिक में वो सारे चैप्टर हैं, देख लो कौन कौन से हैं, number system, BODMAS, decimal, fraction, square root, LCM, HCF, ratio, proportion, age, percentage, time work, time speed distance, pipe system, simple interest, compound interest, profit and loss. ये सारे हमारे अरिथमेटिक के चैप्टर्स हैं। ये एडवांस के चैप्टर्स हैं। एडवांस के चैप्टर में ट्रिग्नोमेट्री आता है, एलिमेंट्री स्टैटिक्स आ जाता है, मेंसुरेशन आ जाता है, अलजेब्रा आ जाता है, ज्योमेट्री आ जाता है। ये आप छोड़ दो, ये आपके रीजनिंग में आता है, ठीक। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हर चैप्टर से लगभग सेम अमाउंट ऑफ क्वेश्चन आते हैं। जो उसमें से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वह मैं आपको बता देता हूं। अगर पहले की बात करें तो पहले सभी से बराबर बराबर सवाल आते थे, लेकिन अगर अभी के एग्जाम पैटर्न की बात करें, अभी एग्जाम में क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि किसी एक चैप्टर से ज़्यादा सवाल पूछ लिए जाते हैं और किसी दूसरे चैप्टर से सवाल ही नहीं पूछे जाते। समझ रहे हैं मैं क्या कहना की कोशिश कर रहा हूं? किसी एक चैप्टर से हो सकता है तीन चार सवाल पूछ लिया, हो सकता है भाई ट्रिग्नोमेट्री से आपके चार सवाल पूछ लिया, और हो सकता है कि अलजेब्रा से एक भी सवाल नहीं पूछा, हो सकता है कि अलजेब्रा से चार सवाल पूछ लिया और हो सकता है कि ट्रिग्नोमेट्री से सिर्फ एक सवाल पूछा। तो आजकल के एग्जाम पैटर्न में ऐसा भी होता है। तो हमको क्या है कि हर चैप्टर को बहुत अच्छे से सीखना होगा। किसी एक सेट में किसी चैप्टर से ज्यादा सवाल आ जाते हैं, किसी दूसरे चैप्टर में किसी दूसरे, किसी दूसरे सेट में किसी दूसरे चैप्टर से सवाल आ जाते हैं। तो हम लोग को क्या है कि सभी चैप्टर्स को बहुत अच्छे से सीखना होगा। तो ये लगभग मैंने क्वेश्चन भी लिख रखे हैं कि किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन लगभग लगभग एग्जाम में पूछे जाते हैं। वैसे एग्जाम में दिया तो होता है कि पैटर्न में हमारे तीस क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। हमारा क्या होता है, मिक्स सौ क्वेश्चन आते हैं।
पहला क्वेश्चन मैथ का है, इंग्लिश का है, सॉरी मैथ का है, रीजनिंग का है, जीएस का है, साइंस का है, मालूम नहीं चलेगा, कोई भी क्वेश्चन हो सकता है। इसी तरीके से दूसरा भी कोई भी क्वेश्चन हो सकता है। टोटल हमारे पास में 100 क्वेश्चन होते हैं। कहने के लिए तो मैथ के 30 क्वेश्चन आते हैं, लेकिन कई बार 30 से थोड़े से ज्यादा भी हो जाते हैं, 34 तक भी चले जाते हैं, कई बार 26 तक भी आ जाते हैं, लेकिन एवरेज आपके 30 क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, हम लोग अगर बात करें आगे तो हम लोगों ने आपके लिए क्लास प्लान कर रखा है जो कि RRB JE स्पेशल मैथ रहेगा। सिर्फ जेई वाले बच्चों के लिए स्पेशली हम लोग ये क्लास प्लान कर रहे हैं। और इस क्लास का जो टाइमिंग रहेगा वो 9 बजे रहेगा। और ये स्टार्ट कब से हो रहा है? ये स्टार्ट हो रहा है 1 मार्च से। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात है, जो भी बच्चे RRB JE की तैयारी अभी से स्टार्ट कर चुके हैं उन सभी के लिए यह है कि माई पाठशाला का आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लो। और अगर CBT-1 का आपको कंप्लीट कोर्स चाहिए, सिर्फ CBT-1 की बात कर रहे हैं, अभी हम लोग CBT-1 की बात कर रहे हैं, CBT-1 complete course, तो ये ऑलरेडी हमारे पास में अवेलेबल है। ये आप परचेज भी कर सकते हो हमसे और अपनी तैयारी को अभी से एकदम स्टार्ट कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है जब हम लोग यूट्यूब पे पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को हम लोग को ढूंढ ढूंढ के पढ़ना पड़ता है, लेकिन अगर आप माई पाठशाला का एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लोगे और इस कंप्लीट कोर्स को आप ले लोगे तो वो सारा का सारा चीज़ आपको एक साथ एक जगह पे मिल जाएगा और आप तैयारी को तुरंत स्टार्ट कर सकते हो। उसके लिए फिर आपको भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आपको असाइनमेंट मिल जाएगा, इसमें आपको वीडियोस मिल जाएंगे, इसमें आपको सारा कंटेंट मिल जाएगा। ठीक है, तो आज इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और इससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन अगर हमको देना रहेगा तो आगे की वीडियो में हम लोग उसको कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, बाय बाय, जय हिंद।